हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका न्यू टारगेट एकेडमी के आपके अपने चैनल में। मैं दीपक कुमार आपका स्वागत करता हूं। आज एक बहुत ही बेहतरीन वीडियो के साथ में मैं उपस्थित हूं। एशिया महाद्वीप के बारे में जो है जानकारी हम जुटाने वाले हैं, माउंट एवरेस्ट के बारे में भी कुछ जानेंगे। यहाँ से बनने वाले प्रतियोगी परीक्षाओं में समस्त प्रश्नों का यहाँ समावेश किया गया है। ये चित्र में देख सकते हैं आप, एशिया महाद्वीप और माउंट एवरेस्ट के चित्र हैं। तो बिल्कुल जो है चलते हैं पहले प्रश्न के लिए बिगड़ समय व्यतीत करते हुए। पहला प्रश्न है आपका, एशिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? तो आंसर है आपका बोर्नियो, विश्व का तीसरा सबसे बड़ा और एशिया का सबसे बड़ा द्वीप है। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप अगर बात करें तो ग्रीनलैंड द्वीप है। और यहाँ पर अगले प्रश्न की बात करते हैं तो एशिया एवं यूरोप में स्थित देश कौन कौन से हैं? तो यहाँ पर रूस और तुर्की जो हैं एशिया और यूरोप दोनों में स्थित है, यानी दोनों महाद्वीप में आते हैं। महाद्वीपों का महाद्वीप तथा विषमताओं का महाद्वीप और मानव घर किसे कहा जाता है? तीन क्वेश्चन एक साथ हैं। वो है हमारा एशिया महाद्वीप, जहाँ सबसे ज़्यादा जनसंख्या निवास करती है। विश्व की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? माउंट एवरेस्ट एवरेस्ट है और यही जो है एशिया महाद्वीप में स्थित है। ये कहाँ स्थित है? तो एशिया महाद्वीप में। सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा किस महाद्वीप की है? तो एशिया महाद्वीप की। विश्व का सर्वाधिक अभ्रक उत्पादन करने वाला देश और कोई देश नहीं है, अपना भारत देश है। कोरंडम झारखंड प्रसिद्ध है। पृथ्वी का शीत ध्रुव किसे कहा जाता है? आसान सा क्वेश्चन है। एशिया महाद्वीप में स्थित बरखो बरखोयांस्क बरखोयांस्क जो है शीत ध्रुव कहलाता है। पृथ्वी का काफ़ी ठंडा होता है, ठंडा होता है ये। एशिया का सबसे ठंडा स्थान कौन सा है? बरखोयांस्क। साइबेरियाई माइनस सिक्सटी नाइन डिग्री सेल्सियस तापमान चला जाता है और ये रूस में है, साइबेरियाई क्षेत्र में। अगला प्रश्न है आपका, एशिया का सबसे गर्म नगर या उष्णतम आ सकता है। देखो दोस्तों, तीन टाइप से क्वेश्चंस बन सकता है कि एशिया महाद्वीप का सबसे गर्म नगर कौन सा है। गर्म कोई उष्णतम बोलते हैं कि सबसे उष्णतम नगर कौन सा है, सबसे शुष्क नगर कौन सा है। तो जैकबाबाद या जैकोबाबाद पाकिस्तान में स्थित है और जैकोबाबाद एशिया का सबसे गर्म स्थान है। जैकोबाबाद पाकिस्तान के सिंध प्रांत का एक जिला भी है, जो यहाँ पर तापमान चला जाता है दोस्तों बावन डिग्री सेल्सियस गर्मी के दिनों में। और आपको पता होगा सौ डिग्री सेल्सियस पर पानी उबलने लग जाता है, तो जस्ट हाफ से थोड़ा सा ऊपर ये चला जाता है। एशिया और यूरोप का जो सम्मिलित नाम है उसे क्या कहा जाता है? यूरेशिया, यूरेशिया कहा जाता है। कौन से द्वीप महाद्वीप उत्तरी गोलार्ध में स्थित है? अब उत्तरी गोलार्ध और दक्षिणी गोलार्ध, दो गोलार्ध होते हैं, एक उत्तरी गोलार्ध होता है और एक दक्षिणी गोलार्ध होता है। तो भारत जो देश है एशिया महाद्वीप में है, तो ऑब्वियसली एशिया महाद्वीप कौन से गोलार्ध में होगा? उत्तरी महाद्वीप में। तो यूरोप, एशिया, यूरोप और उत्तरी अमेरिका। ये जो तीन है उत्तरी गोलार्ध में है, कौन से महाद्वीप दक्षिणी गोलार्ध में है? तो दक्षिणी गोलार्ध की बात करते हैं तो ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका, तीन और दो पाँच हो गए, सात महाद्वीप है, ठीक है, और दो दोनों साइड होंगे। क्षेत्रफल के घटते क्रम में महादेशों का क्रम क्या है? तो क्षेत्रफल के घटते क्रम में तो सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया। बहुत सी बार यहाँ से क्वेश्चन आया है दोस्तों कि सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा हो गया? एशिया। फिर उसके बाद कौन सा है? अफ्रीका। फिर उसके बाद कौन सा है? उत्तरी अमेरिका। फिर उसके बाद है दक्षिणी अमेरिका, और फिर अंटार्कटिका, और फिर यूरोप, और फिर सबसे छोटा अगर महाद्वीप की बात करें तो ऑस्ट्रेलिया है। तो बहुत सी बार क्वेश्चन आया कि सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया महाद्वीप। सबसे छोटा कौन सा है? तो ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। मैंने आपको सभी का क्रम दे दिया है, एशिया, अफ्रीका, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका और अंटार्कटिका, यूरोप और ऑस्ट्रेलिया। ये सारे आपके क्वेश्चंस बन चुके हैं। कौन से महाद्वीप भूमध्य रेखी रेखा के दोनों ओर हैं? अब पाँच की तो हमने जानकारी ले ली थी, भूमध्य रेखा के दोनों ओर मतलब उत्तरी गोलार्ध में भी और दक्षिणी गोलार्ध में भी, तो दो हैं, दक्षिणी अमेरिका और अफ्रीका। कौन से हो गए? दक्षिणी अमेरिका और अफ्रीका। अगला प्रश्न है हमारा, महाद्वीपीय विस्थापन संकल्पना का सिद्धांत किसने दिया था? तो उसका नाम है ए वेगनर। क्या नाम है? ए वेगनर। सर्वाधिक लंबी तटीय सीमा किस महाद्वीप की है? तो ऑब्वियसली एशिया महाद्वीप की। अगला प्रश्न है आपका, एशिया का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा देश कौन सा है? तो मालदीव। सबसे छोटा देश कौन सा हो गया क्षेत्रफल की दृष्टि से? मालदीव। और सबसे बड़ा कौन सा है? चीन। ध्यान रखिएगा, जनसंख्या में भी सबसे ज़्यादा चीन के पास है। दूसरे नंबर पर कौन है? भारत। ठीक है, विश्व में दूसरे नंबर पर भारत, तो एशिया में भी दूसरे नंबर पर ही होगा। तो इस टाइप से क्या है, चीन सबसे ज़्यादा जनसंख्या रखने वाला देश है। एशिया में विश्व का सर्वाधिक जनसंख्या घनत्व वाला देश कौन सा है? तो घनत्व में अगर देखें तो सिंगापुर, ठीक है, जनसंख्या में देखें तो चीन और दूसरे नंबर पर भारत। स्थूल रुद्ध देश उन देशों को कहा जाता है जिनकी सीमा नहीं छूती, ठीक है, जिनकी सीमा अगर समुद्र को नहीं छू रही है तो वो कौन से होंगे? स्थूल रुद्ध देश कहलाएंगे। अगला प्रश्न है हमारा, एशिया में स्थूल रुद्ध देशों की संख्या कितनी है? तो टोटल स्थूल रुद्ध देश कितने हो गए? ग्यारह। और स्थूल रुद्ध देश किनको बोलते हैं? जिनकी सीमा किसी भी समुद्री सीमा से नहीं छूती है, वे स्थूल रुद्ध रुद्ध देश कहलाते हैं। अगला प्रश्न है आपका, एशिया का सबसे बड़ा स्थूल रुद्ध देश कौन सा है? तो उसका आंसर हो जाएगा आपका कजाकिस्तान, कजाकिस्तान। अगला प्रश्न है आपका, एशिया का दूसरे बड़ा स्थूल रुद्ध देश कौन सा है? तो उसका आंसर हो जाएगा आपका मंगोलिया। ठीक है दोस्तों, एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? यांगसी। यांगसी नदी एशिया की सबसे लंबी नदी है। अगला प्रश्न है आपका, एशिया में सबसे गहरा सागर कौन सा है? गहरा सागर कौन सा है? तो मृत सागर। अगला प्रश्न आपका, एशिया में फिलीपींस द्वीप समूह के पास विश्व का सबसे गहरा सागरी गर्त प्रशांत महासागर में स्थित है, इस गर्त का नाम क्या है? तो इस गर्त का नाम है मेरियाना गर्त। और जो गहराई की बात करें तो ग्यारह हज़ार बाईस मीटर इसकी गहराई है, ठीक है, ग्यारह किलोमीटर से थोड़ा सा ज़्यादा। अगला पॉइंट अगला प्रश्न है आपका, विश्व की सबसे गहरी झील जो एशिया में स्थित है वह कौन सी झील है? तो उस झील का नाम है बैकाल झील। और धरातल से अगर देखें तो 1940 मीटर गहरा है और समुद्र तल से देखें तो चौदह मीटर गहरा है। कौन सा झील? बैकाल झील। और ये विश्व का सबसे गहरा झील भी है। विश्व की सबसे बड़ी झील आंतरिक सागर कैस या कैस्पियन सागर बोल सकते हैं, जो सैंतीस अठारह डबल ज़ीरो वर्ग किलोमीटर क्षेत्र में स्थित है। यह कौन से महादेश में स्थित है? तो ऑब्वियसली ये स्थित है एशिया महाद्वीप में, और अपन एशिया महादेश के बारे में पढ़ रहे हैं तो निश्चित रूप से यहीं स्थित होगी। अगला प्रश्न है आपका, रूस देश के एशियाई भाग को कहा जाता है। तो जो रूस का जो क्षेत्र है, रूस देश है, उसका क्षेत्र जो एशिया में पड़ता है उसे साइबेरियाई क्षेत्र कहते हैं। और कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा गया है ये, ठीक है। बैकाल झील एवं कैस्पियन सागर साइबेरियाई क्षेत्र में ही स्थित है। अगला प्रश्न है आपका, एशिया में विश्व का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित खारे पानी की झील कौन सी है? तो झील का नाम है झील पेंगांग झील और चार हज़ार दो सौ उनसठ मीटर ऊंचाई पर है, लद्दाख व तिब्बत में स्थित है। अगला प्रश्न है आपका, एशिया महाद्वीप में विश्व का सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र मासिनराम मेघालय कौन से देश में स्थित है? तो मासिनराम मेघालय जो स्थित है वो भारत देश में स्थित है। अगला प्रश्न है हमारा, विश्व की सबसे ऊंची रेलवे लाइन का निर्माण किस देश में किया गया है? तो सबसे ऊंची रेलवे लाइन का निर्माण किया गया है चीन देश में। महावेली गंगा किस देश की सबसे लंबी नदी है? तो ये महावेली जो गंगा है वो श्रीलंका की सबसे लंबी नदी है। अगला प्रश्न है आपका, एशिया विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म गोरखपुर, एशिया का, एशिया में विश्व का सबसे लंबा रेलवे प्लेटफॉर्म गोरखपुर कौन से देश में स्थित है? तो उसका नाम है भारत। और भारत के अगर राज्य की बात करें तो उत्तर प्रदेश राज्य में। अगला, अगले अगर बात करें गोरखपुर प्लेटफॉर्म की लंबाई कितनी है? तो 1.3 किलोमीटर, 1.3 किलोमीटर, 1.3 किलोमीटर यानी 1300 मीटर के लगभग। एशिया का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन कहाँ है? तो एशिया का सबसे बड़ा रेलवे स्टेशन है पेइचिंग और ये चीन में। और जिससे पहले जो क्वेश्चन किया था वो प्लेटफॉर्म की बात हो रही थी, ये रेलवे स्टेशन की बात हो रही है, ठीक है। यहाँ पर अगर बात करें पेइचिंग चीन। विश्व का सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश कौन सा है? तो वो है चीन। विश्व का सर्वाधिक मछली पकड़ने वाला देश कौन सा है? चीन। विश्व का दूसरा सबसे बड़ा मछली पकड़ने वाला देश कौन सा है? जापान। अगला प्रश्न है आपका, विश्व का सर्वाधिक डाकघर वाला देश कौन सा है? तो आंसर हो जाएगा हमारा भारत। भारत में सबसे ज़्यादा डाकघर है। अगले बात करते हैं, एशिया का सबसे घना बसा द्वीप कौन सा है? तो ये कई बार क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछा गया है दोस्तों, S S C, L I C, पुलिस, आर्मी, पटवारी, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनता है। और एक जो घनत्व वाला बताया था मैंने, सिंगापुर वाला, वो भी कई बार पूछा गया है। तो क्वेश्चन सारे इंपॉर्टेंट है, मैंने वही क्वेश्चन शामिल किए हैं जो एग्जाम्स में अधिकतर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो बिल्कुल जो है सारे क्वेश्चंस को रट दीजिए और एग्जाम्स क्लियर कर लीजिए, मुझे अच्छा लगेगा, आपकी जॉब लगेगी तो, ठीक है। एशिया में सर्वाधिक जल विद्युत का विकास कौन से देश में हुआ है? तो वो है जापान। अगला प्रश्न है, एशिया का सबसे बड़ा रेल रेल मार्ग ट्रांस साइबेरियन रेल मार्ग है। यह लेनिनग्राड से ब्लास्ट व्लादिवोस्टॉक तक जाता है। इसकी लंबाई कितनी है? तो 9438 किलोमीटर, ठीक है, 9438 किलोमीटर। एशिया का सबसे बड़ा रबर उत्पादक व निर्यातक देश कौन सा है? कई बार एग्जाम में आया हुआ है, थाईलैंड। सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं बता चुका हूँ आपको। एशिया महाद्वीप का कौन सा देश तंबाकू, गेहूं, चावल, चाय, कपास आदि के उत्पादन में विश्व में प्रथम स्थान रखता है? तो वो देश हो जाए आपका चीन, चीन देश। अगला देखते हैं हम यहाँ से, शहतूत की पत्तियों पर पाले गए रेशम के कीड़ों से प्राप्त कच्चा रेशम पैदा करने में विश्व में प्रथम स्थान कौन सा देश रखता है? तो उसका नाम है जापान। अगला प्रश्न है आपका, एशिया का सबसे अधिक टीन उत्पादित उत्पादक व निर्यातक देश कौन सा है? तो उत्पादक और निर्यातक देश कौन सा है? मलेशिया। जबकि उत्खनन की बात करें तो उत्खनन में नंबर वन कौन सा है? चीन देश है, ये ध्यान रखिएगा, उत्खनन में कौन है? चीन देश। अगला पॉइंट है, अगला प्रश्न है आपका, लाल सागर और भूमध्य सागर को जोड़ने वाली नहर का नाम क्या है? कई बार एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन, स्वेज नहर। विश्व का सबसे बड़ा सिनकोना उत्पादक देश कौन सा है? तो सबसे ज़्यादा सिनकोना उत्पादन करने वाला देश है इंडोनेशिया। इंडोनेशिया का बाडुंग इसका सबसे बड़ा सिनकोना उत्पादक केंद्र है। और सिनकोना से मलेरिया रोग की कौन सी औषधि बनाई जाती है? तो मलेरिया रोग की एक औषधि बनाई जाती है जिसका नाम है कुनैन। अगला प्रश्न है आपका, एशिया में विश्व का सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश कौन सा है? तो सर्वाधिक जलयान बनाने वाला देश कौन सा है? जापान। जापान का नागासाकी शहर कौन से द्वीप पर स्थित है? तो उसका नाम है क्यूशू द्वीप। जापानी लोगों को चाय अत्यधिक प्रिय है और यह लोग चाय का एक विशेष उत्सव मनाते हैं, इसका नाम क्या है? तो इसका नाम है चानूयू, चानूयू। अगला क्वेश्चन दोस्तों, कई इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आ रहे हैं एक के बाद एक। विश्व में सिंचाई नहरों का सबसे बड़ा जाल कौन से देश में है? तो वो है पाकिस्तान। सिंचाई देशों, सिंचाई नहरों का सबसे बड़ा जाल कहाँ पर है? पाकिस्तान। कौन सा देश अपने सुंदर बौद्ध मंदिरों के लिए प्रसिद्ध है? तो वो है म्यांमार। अगला है, स्वर्णिम त्रिभुज के अंतर्गत कौन से देश आते हैं? लाओस, थाईलैंड और म्यांमार। ठीक है, आगे देखते हैं दोस्तों, विश्व का सर्वाधिक समाचार पढ़ने वाला देश कौन सा है? तो उसका नाम है हांगकांग। पृथ्वी पर भू भाग की सबसे बड़ी इकाई को कहते हैं? तो सबसे बड़ी इकाई को कहते हैं महाद्वीप। सबसे बड़ी इकाई को क्या कहते हैं? महाद्वीप। संपूर्ण पृथ्वी को कितने महाद्वीप में बांटा गया है? तो टोटल महाद्वीप है सात, एशिया, यूरोप, उत्तरी अमेरिका, दक्षिणी अमेरिका, अफ्रीका, ऑस्ट्रेलिया और अंटार्कटिका। ठीक है, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा बताया था? ऑस्ट्रेलिया। और सबसे बड़ा कौन सा है? एशिया। ठीक है दोस्तों, एशिया शब्द की उत्पत्ति कौन सी भाषा से हुई? तो हिब्रू भाषा के आशु शब्द से, जिसका शाब्दिक अर्थ उदित सूर्य से होता है। अगर बात करें यह संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? संसार का सबसे बड़ा महाद्वीप है एशिया महाद्वीप। एशिया महाद्वीप में विश्व के लगभग कितने क्षेत्रफल पर विस्तृत है? एशिया महाद्वीप विश्व के लगभग कितने क्षेत्रफल पर विस्तृत है? तो लगभग अगर देखें तो तीस परसेंट क्षेत्र किसके पास आ गया? एशिया महाद्वीप के पास है। अगला प्रश्न है दोस्तों, लाल सागर और स्वेज नहर एशिया को किससे अलग करती है? तो अफ्रीका से करती है। अगला प्रश्न है, बेरिंग जल संधि एशिया को किससे अलग करती है? तो उत्तरी अमेरिका। एशिया को किससे अलग करती है? उत्तरी अमेरिका महाद्वीप से करती है। अगला प्रश्न है आपका, एशिया में विश्व की लगभग कितनी जनसंख्या निवास करती है? तो लगभग अगर पूरे विश्व की अगर बात करें तो साठ परसेंट जनसंख्या कहाँ पर है? एशिया महाद्वीप है। सर्वाधिक जनसंख्या वाला महाद्वीप भी यही कहलाएगा, क्योंकि साठ परसेंट इसी के पास है तो ऑब्वियसली इसको बोलना पड़ेगा क्षेत्रफल जस्ट हाफ है, इसके पास में तीस परसेंट क्षेत्रफल है। विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? तो उसका नाम है अरब प्रायद्वीप। एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पर्वत शिखर कौन सा है? तो हिमालय पर्वत श्रेणी का माउंट एवरेस्ट जो है 8850 मीटर जो उसकी ऊंचाई है। तो माउंट एवरेस्ट क्या है? सबसे ऊंचा पर्वत शिखर है। ठीक है, अगर धरती पर देखें तो सबसे ज़्यादा ऊंचा यही है। और अगर ब्रह्मांड में देखें तो मंगल ग्रह पर चले जाएंगे तो मंगल ग्रह पर निक्स ओलंपिया पर्वत माउंट एवरेस्ट से भी तीन गुना ज़्यादा है। तो ये आठ हज़ार है लगभग, अगर नौ हज़ार अपन इनको कर लेते हैं तो नौ तिया सत्ताईस, मतलब सत्ताईस हज़ार मीटर के समथिंग जो माउंट वहाँ पर मंगल ग्रह पर हो जाएगा। लगभग लगभग बताया मैंने, उसमें इंटू करके देखते हैं। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो माउंट एवरेस्ट में नेपाल में इसको जाना जाता है सागर माथा के नाम से। ये माउंट एवरेस्ट के बारे में अपन जानकारी ले रहे हैं और अपने एशिया महाद्वीप के बारे में जानकारी ले ली है। और ये माउंट एवरेस्ट भी कहाँ पर स्थित है? एशिया महाद्वीप पे। कई बार यहाँ से एग्जाम्स में क्वेश्चन रहते हैं माउंट एवरेस्ट से भी, तो इसको भी हमको रटना बहुत ज़रूरी है। ठीक है दोस्तों, मैं बिल्कुल मैं नॉन स्टॉप आपको पढ़ा रहा हूँ और बिल्कुल लाइक बनता है तो बिल्कुल अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो बिल्कुल लाइक कर दीजिए और द, कम से कम दस लोगों को शेयर जरूर कीजिए। ठीक है, मैं वही क्वेश्चन लेके आया हूँ जो एग्जाम्स में बहुत सी बार आए हुए हैं और बिल्कुल इंपॉर्टेंट लेके आया हूँ और बिल्कुल बिना व्यर्थ समय गवाए में फटाफट फटाफट आपको जो है रिवीजन करवा रहा हूँ। तो बिल्कुल जो है एक सेकंड भी आपको व्यर्थ नहीं जाने दे रहा हूँ। बिल्कुल दोस्तों, तो वीडियो अगर देखने में अच्छा लग रहा है तो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा, एशिया विश्व में सर्वाधिक विस्तृत पठार तिब्बत का पठार है, ठीक है। एक क्वेश्चन यहाँ से बन जाता है, एशिया में विश्व का सर्वाधिक विस्तृत पठार कौन सा है? तो तिब्बत का पठार। ये ना सोचिए कि क्वेश्चन है, यहाँ पर क्वेश्चन में भी मैंने आंसर डाला हुआ है ताकि आपको दोहरा लाभ मिल सके, ठीक है, दोहरा लाभ मिल सके। एशिया, तो चलते हैं हम क्वेश्चन की तरफ। एशिया में विश्व का सर्वाधिक विस्तृत पठार तिब्बत का पठार है, जो मध्य एशिया में कितने किलोमीटर क्षेत्र में विस्तृत है? तो कितने किलोमीटर? इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, तो दो लाख वर्ग किलोमीटर में स्थित है, ठीक है। अगला प्रश्न है हमारा, एशिया में विश्व का सबसे ऊंचा पठार पामीर का पठार है, जिसकी ऊंचाई कितनी है? तो चार हज़ार आठ सौ पिचहत्तर। कितनी है ऊंचाई उसकी? चार हज़ार आठ सौ पिचहत्तर, चार हज़ार आठ सौ पिचहत्तर। कितनी ऊंचाई हो जाएगी? चार हज़ार आठ सौ पिचहत्तर। अगला प्रश्न आपका, विश्व की छत किसे कहा जाता है? कई बार एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन, बताया मैंने आपको सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विश्व की छत किसे कहा जाता है? पामीर का पठार। अगला प्रश्न आपका, एशिया में विश्व की सर्वाधिक जनसंख्या वाला देश कौन सा है? तो सर्वाधिक जनसंख्या किसके पास है? चीन के पास। अगला प्रश्न आपका, एशिया का क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश कौन सा है? तो चीन। क्षेत्रफल की दृष्टि से चीन है, जनसंख्या भी चीन के पास ही ज़्यादा है। माउंट एवरेस्ट का नाम तात्कालिक भारत के महासर्वेक्षक सर जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर क्यों पड़ा? जॉर्ज एवरेस्ट के नाम पर क्यों पड़ा? तो कारण हमको चाहिए, क्योंकि इन्होंने एवरेस्ट की अवस्थी अवस्थिति का पता लगाया था, ठीक है, अवस्थिति का पता लगाया था, तो जिसने पता लगाया था उसी के नाम पर इनको रख देंगे। अगर बात करें, ये जो रहे थे 1830 से अठारह तक भारत के महासर्वेक्षक रहे थे। कौन रहे थे? ये हमारे जो हैं महासर्वेक्षक जॉर्ज एवरेस्ट, इनके नाम पर ही क्या रखा गया है? मा, माउंट एवरेस्ट का नाम माउंट एवरेस्ट रखा गया है, एवरेस्ट रखा गया है, एवरेस्ट इनके नाम से जोड़ा गया है। 1830 से अठारह तक ये भारत के महासर्वेक्षक रहे थे। कई बार एग्जाम्स में पूछा गया क्वेश्चन से। पहले माउंट एवरेस्ट को किस नाम से जाना जाता था? तो पहले माउंट एवरेस्ट को जो जाना जाता था वो माइनस पंद्रह चोटी, माइनस पंद्रह के नाम से जाना जाता था, ठीक है, चोटी माइनस पंद्रह के नाम से जाना जाता था। पर्वतमाला के आसपास के विभिन्न स्थलों के औसत मापन द्वारा उन्नीस सौ चौपन में माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितने मीटर आंकी गई थी? तो सबसे पहले जो उन्नीस सौ चौपन में आसपास के जो स्थल हैं उन स्थलों से औसत मापन करके ये बताया गया था कि माउंट एवरेस्ट कितना ऊंचा है, 8848 मीटर ऊंचा है। पर फिर बाद में क्या हुआ, नेशनल जियोग्राफी ग्राफिक सोसाइटी ने जीपीएस उपग्रह के उपयोग द्वारा 5 मई उन्नीस सौ निन्यानवे को, सबसे पहले कब नापा था? चौपन में, फिर निन्यानवे में लेके आए, ठीक है, जब कारगिल युद्ध भी होता है, को एवरेस्ट की ऊंचाई कितने मीटर होने की पुष्टि की है? तो 8850 मीटर, 8850 मीटर, ठीक है, पहले 8848 से 2 मीटर बढ़ाकर 8850 कर दिया है। माउंट एवरेस्ट को तिब्बत में कोलो कोमोलंगमा बर्फ की देवी, ठीक है, कोलो लगमा यानी बर्फ की देवी तथा नेपाल में सागर माता। तो सागर माता का अर्थ क्या है? ब्रह्मांड की माता, ठीक है। यहाँ से तीन क्वेश्चंस मैंने इस क्वेश्चन में इंक्लूड किए हैं, ठीक है। माउंट एवरेस्ट को तिब्बत में क्या बोला जाता है? कोमोलंगमा। तो कोमोलंगमा का अर्थ क्या है? बर्फ की देवी। तथा नेपाल में क्या बोलते हैं? सागर माता यानी ब्रह्मांड की माता कहते हैं। तो पृथ्वी तो, तो इसे पृथ्वी का कौन सा ध्रुव भी कहा जाता है? तो एक नाम है इसका तीसरा ध्रुव, तीसरा ध्रुव भी इसे कहा जाता है। सबसे पहले माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने में किसने सफलता प्राप्त की? तो सबसे पहले जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने में सफलता प्राप्त की थी वो थे एड, एडमंड हिलरी और तेंजिंग नोर्गे उन्नीस सौ तिरपन में, ठीक है। चौपन में नामकरण करने की कोशिश की गई थी और तिरपन में ये चढ़े थे। सॉरी, चौपन में क्या किया था? चौपन में उसको नापा गया था और फिर निन्यानवे में नापा गया था जीपीएस की सहायता से। ये क्वेश्चन याद रखिएगा, कई बार एग्जाम्स में आए हैं। पहली बार माउंट एवरेस्ट की चोटी पर दो बार चढ़ने में सफलता प्राप्त की करने वाला व्यक्ति कौन था? तो नोवांग गोम्बू। नोवांग गोम्बू जो थे वो दो बार चढ़ने में सफलता प्राप्त की थी। नोवांग गोम्बू तेंजिंग नोर्गे के भती भतीजा ही था। देख लीजिए उन्हीं के परिवार से हैं, भतीजा हैं जो पहली बार चढ़े थे ना तेंजिंग नोर्गे, उनके भतीजे हैं। तो ऐसा बताया जाता है और ये सर्वव्यापी सत्य भी है कि यदि एक बंदा अगर परिवार से कुछ कर लेता है ना तो दूसरा उसके परिवार का दूसरा सदस्य भी कुछ ना कुछ जरूर कर लेता है। तो निश्चित रूप से यहाँ पर इसी बात को चरितार्थ करते हुए आपको समझाइश दी जाती है कि आप अपनी नौकरी लगा लीजिए, ऑटोमेटिक आपके गांव के दूसरे बच्चे तैयारी करने लग जाएंगे। ठीक है दोस्तों, आप भली भांति सारी चीज़ समझते हैं। अगले प्रश्न के लिए हम आगे बढ़ते हैं। पहले अमेरिकी जो माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़े तो जिम विटकर, जिम विटकर जो है पहले अमेरिकी हैं जो माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़े थे। और कब चढ़े थे? उन्नीस सौ तिरसठ में। पहली बार चढ़े थे तिरपन में। ठीक है, कौन चढ़े थे यहाँ पर जो पहली बार माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाले व्यक्ति थे तेंजिंग नोर्गे। तो यहाँ पर एडमंड हिलरी और उसके 10 साल बाद, 10 साल बाद उन्नीस सौ तिरसठ में अमेरिका के व्यक्ति चढ़े थे जिम विटकर। अगला है पहली महिला जो माउंट एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ी, तो पहली महिला थी जापान की जुंको तबई। तो तेबई भी आता है, तबई भी आता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, जुंको तबई जापान। भारत की पहली महिला जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी उसका नाम था बछेंद्री पाल, ठीक है, उन्नीस सौ चौरासी। बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाले पहले व्यक्ति कौन थे? अब अगर बात करें माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8850 मीटर है और वहाँ अगर अगर ऊपर चढ़ते जाएंगे तो वायुमंडल में क्या होता है, ऑक्सीजन की मात्रा कम होती जाती है और वहाँ क्या है फिर ऑक्सीजन चाहिए, तो अपन क्या करते ले जाते हैं, यहाँ से ऑक्सीजन सिलेंडर ले जाते हैं। ठीक है, ऑक्सीजन सिलेंडर, तो ऑक्सीजन सिलेंडर से एक क्वेश्चन बन जाता है कि ऑक्सीजन सिलेंडर के अंदर कौन सी गैस होती है, कौन सी गैसों का मिश्रण होता है? तो ऑक्सीजन और हीलियम गैसों का मिश्रण होता है, क्योंकि हीलियम गैस हल्की होती है। ठीक है, और गुब्बारे में कौन सी गैस भरी जाती है? हीलियम गैस भरी जाती है। वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? हीलियम गैस भरी जाती है, क्योंकि वो ज्वलनशील भी नहीं होती है। देखिए आगे बात करें, वो रखड़ी गैस है, कोई क्रिया भी नहीं करती है। अगला प्रश्न है आपका, सॉरी, ये प्रश्न था बिना ऑक्सीजन के एवरेस्ट की चोटी पर चढ़ने वाला पहले व्यक्ति कौन थे? तो फू दोरजी, ठीक है, 9 मई उन्नीस सौ चौरासी को चढ़े थे, 9 मई उन्नीस सौ चौरासी को। सर्वाधिक बार माउंट एवरेस्ट पर पहुंचने में सफल होने वाले व्यक्ति का नाम क्या है? तो अप्पा शेरपा, ठीक है, और अप्पा शेरपा थे नेपाल के, सर्वाधिक 21 बार चढ़े थे, ठीक है। और लास्ट टाइम अगर बात करें तो मई 2011 ईस्वी में ये चढ़े थे। अप्पा शेरपा पहली बार एवरेस्ट शिखर पर कब पहुंचे? तो अगर बात करते हैं तो अप्पा शेरपा जो है पहली बार एवरेस्ट शिखर पर पहुंचने से पहले 4 बार असफल हो चुके थे, ठीक है, और अपने चौथे प्रयास में, अच्छा 3 बार असफल हो चुके थे, अपने चौथे प्रयास में जो है पहली बार मई 1990 में चढ़े थे। तो बिल्कुल जो है ये ये बात भी इस चीज़ की सीख देती है कि अगर आपसे एक एग्ज़ाम क्लियर नहीं होती है तो कोई दिक्कत नहीं है, अपनी उस कमी को निकाल कर आप तैयारी पर जुड़ जाएँ, ठीक है। विश्व में सबसे कम उम्र में तेरह वर्ष तेरह वर्ष की उम्र थी, सबसे कम उम्र में एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाले पुरुष का नाम क्या है? तो एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने वाले पुरुष का नाम है जॉर्डन रोमेरो और ये अमेरिका के थे, ठीक है। 22 मई 2010 को शिखर पर चढ़े थे, चढ़ने में इनको सफलता प्राप्त हुई थी। अगला पॉइंट है, अगला प्रश्न है आपका, विश्व में सबसे कम उम्र में एवरेस्ट पर चढ़ने वाली महिला का नाम। तो पुरुष का होना चाहिए तो महिला का भी होना चाहिए, ये भी तेरह वर्ष के थे, मालवेत पूना, भारत आंध्र प्रदेश की, ठीक है। भारत के लिए भी एक गर्व की बात है, मालवेत पूना भारत आंध्र प्रदेश राज्य से है और 25 मई 2014 को ये चढ़े थे। अगला पॉइंट है आपका, सबसे कम उम्र में 15 वर्ष एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफल होने वाले भारतीय, अगर वो 13 वर्ष की अगर बात करें तो वो विश्व स्तर पर है, पर अगर भारतीय की बात आएगी यहाँ पर तो भारतीय के लिए सबसे कम उम्र रहेगी 15 वर्ष, ठीक है। महिला तो अपने भारत में नंबर वन है। अगर बात करें तो पुरुष का नाम हो गया हमारा राघव जुनेजा और ये है मुरादाबाद उत्तर प्रदेश से। 21 मई 2013 को चढ़े थे। इनके साथ इनके स्कूल लॉरेंस के 5 बच्चे भी थे और यह विश्व की प्रथम स्कूल टीम है जिसने एवरेस्ट शिखर पर चढ़ने में सफलता प्राप्त की, ठीक है। इनके साथ इस, इनके स्कूल के बच्चे भी थे 5, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और ये विश्व की कौन सी टीम बनी थी? स्कूल टीम बनी थी पहली, और स्कूल का नाम है लॉरेंस, ठीक है, लॉरेंस। कौन सा नाम है स्कूल का नाम क्या हो गया? लॉरेंस, लॉरेंस, ठीक है। और 5 बच्चों की टीम थी, ये बात आप ध्यान रखिएगा। अगला पॉइंट हम देखते हैं यहाँ से, नए क्वेश्चंस। भारत की ओर से 16 वर्ष की अवस्था में नोएडा उत्तर प्रदेश 13 मई 2010 को एवरेस्ट चोटी पर पहुंचने वाले व्यक्ति का नाम। तो 16 वर्ष की अवस्था में नोएडा उत्तर प्रदेश से गए थे अर्जुन वाजपेयी, ठीक है। अगला प्रश्न है, एवरेस्ट पर किस ओर से चढ़ने पर उम्र की कोई बाध्यता नहीं है, ठीक है। एवरेस्ट पर किस ओर से चढ़ने पर उम्र की कोई बाध्यता नहीं है, तो तिब्बत की ओर से, ठीक है, तिब्बत की ओर से। अमेरिका की ओर से अपने विकलांग व्यक्ति कौन थे? की ओर से पहले विकलांग व्यक्ति कौन थे जो एवरेस्ट शिखर पर पहुंचे? तो अमेरिका की ओर से जो पहले विकलांग व्यक्ति है जो पहुंचे थे उनका नाम था टॉम वाइटेकर, पहले विकलांग व्यक्ति थे और इनके पास एक कृत्रिम टांग थी, ठीक है, यानी इनकी टांग नहीं थी और कृत्रिम टांग लगाकर ये चढ़े थे जो उन्नीस सौ अट्ठानवे में एवरेस्ट शिखर पर पहुंचे थे। अगला प्रश्न है, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री थे, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल, ठीक है। रेशम के कीड़ों का भोज्य पदार्थ होता है शहतूत की पत्तियां। पानी का घनत्व अधिकतम होता है, उत्तर है आपका चार डिग्री सेल्सियस, ठीक है। अगला प्रश्न है आपका, रूस में साइबेरियाई पूरे विश्व में किस लिए प्रसिद्ध है? रूस में साइबेरियाई क्षेत्र पूरे विश्व में किसके लिए प्रसिद्ध है? इसकी अत्यधिक ठंडी जलवायु के लिए। गुणसूत्र में पाए जाने वाले अनुवांशिक पदार्थों को कहा जाता है, क्या कहा जाता है? जीनोम। अल्लाह रखा किस वाद्य यंत्र से के मशहूर के लिए मशहूर है? तो उनका नाम है तबला, ठीक है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प किसे कहा जाता है? तो कमल को कहा जाता है। इनकलाब जिंदाबाद का नारा सर्वप्रथम किसने दिया था? भगत सिंह ने। भगत सिंह ने। दोपहर के बाद के समय को क्या कहा जाता है? अपरा कहा जाता है। अगला पॉइंट है आपका, हीमोफीलिया रोग से पीड़ित प्रथम व्यक्ति कौन है जिसने 22 मई 2017 को माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने में सफलता प्राप्त की? तो उनका नाम था बम्बाडियर, बम्बाडियर और डेवनर अमेरिका के थे ये। इसने माउंट विल्सन को छोड़कर विश्व के सभी महाद्वीपों के ऊंची चोटी पर चढ़ने में सफलता प्राप्त की थी। माउंट विल्सन को छोड़कर अन्य सभी विश्व की चोटियों पर चढ़ने में इन्होंने सफलता प्राप्त की थी, ठीक है। यदि आप इसी तरह से करंट अफेयर के और gk को पढ़ना चाहते हैं तो इस nine seven five double four zero one seven zero four number पर ज्वाइन नाम लिखकर भेजें और व्हाट्सअप करें तो आपको पीडीएफ वगैरह वगैरह सब मिलते हुए जाएंगे। और ये टारगेट एकेडमी की सफलता के जो है आप देख सकते हैं परचम लहराते हुए विद्यार्थी। तो ज्वाइन टारगेट और अच्छे से पढ़ाई करें और आशा की जा सकती है आप लोगों से कि आप बहुत अच्छे से पढ़ रहे होंगे और भविष्य में अपने सपने पूरे कर पाएंगे। दोस्तों, कोई भी चीज़ मनुष्य से अछूती नहीं है। धरती पर अगर देखें तो सबसे सर्वशक्तिमान प्राणी मनुष्य है, ठीक है। मनुष्य चाहे जो कर सकता है, ऐसा कोई भी कार्य असंभव नहीं है जो मनुष्य नहीं कर सकता, ठीक है। सारे कार्य संभव हैं मनुष्य के लिए और कुछ भी कर सकता है। एक छोटी सी जॉब हमें चाहिए तो कई बार हमको मेहनत करनी पड़ेगी, रात दिन एक करना पड़ेगा। और कब रात होती है कब दिन होते हैं, चौबीस घंटे उसके पास भी होते हैं जिसको नौकरी नहीं मिलती है, और चौबीस घंटे उसके पास भी होते हैं जो इस देश का नेतृत्व करता है। तो उसने भी इसी देश में जन्म लिया और आपने भी इसी देश में, तो इस देश में बहुत कुछ करके दिखाना है। तो भाइयों बेस्ट ऑफ लक, आप अच्छी तैयारी करेंगे उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है भाइयों तो आपके भाई का चैनल सब्सक्राइब जरूर करें और अगर लाइक नहीं किया है तो लाइक ज़रूर करें और कमेंट्स करके ये बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।